कोटड़ी उपखंड क्षेत्र के अफीम काश्तकारों ने आज अफीम उत्पादक किसान संघर्ष समिति व भारतीय किसान संघ तहसील कोटड़ी के द्वारा उपखंड अधिकारी को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा। बद्रीलाल तेली प्रांत अध्यक्ष अफीम किसान संघर्ष समिति भारतीय किसान संघ चित्तौड़ प्रांत ने बताया कि डोडा चूरा 2016 से पूर्व राज्य सरकार द्वारा निर्धारित ठेका पद्धति पर एक सौ रुपये प्रति किलो किसानों से खरीदा जाता था, पर उसके बाद राजस्थान सरकार के आदेश के अनुसार ठेका पद्धति बंद कर दी गई। वह किसानों का डोडा चूरा का नष्टीकरण का आदेश दिया हुआ है। वह इस डोडा चूरा को जमींदोज किया जाता है, जिसमें सैकड़ों किसानों को आर्थिक नुकसान होता है। अतः राज्य सरकार से अफीम उत्पादक संघर्ष समिति राजस्थान प्रदेश की यह मांग है कि अफीम किसानों को पाँच सौ रुपये प्रति किलो के हिसाब से डोडा चूरा जो भी वजन के अनुसार नष्टीकरण करवाया जाए, उसका मुआवजा दिया जाए, या फिर किसानों को यह अधिकार दिया जाए कि वह अपने खेत में ही इसको डिस्प्ले से नष्टीकरण कर दे। वह किसान स्वर्गीय घोषित प्रमाण पत्र दे व किसानों के ऊपर इसका विश्वास किया जाए, जिससे भूमि की उर्वरता भी बढ़ेगी व किसान का शोषण मुक्त भी होगा। जब तक किसानों को राज्य सरकार डोडा चूरा का मुआवजा पाँच सौ रुपये प्रति किलो के हिसाब से न दे, तब तक नष्ट करने के आदेश को स्थगित किया जाए। जिस दौरान रामपाल जाट जिला सहसंयोजक अफीम उत्पादन किसान संघर्ष समिति संपत माली कोटड़ी तहसील अध्यक्ष भारतीय किसान संघर्ष भैरूलाल शर्मा, बड़लियास तहसील अध्यक्ष भारतीय किसान संघ बद्रीलाल जाट सवाईपुर, रामेश्वर जाट खजीना, गोपाल जाट होरेल्डा, उदयलाल सावरलाल सोपुरा, देवालाल बड़ला सहित तहसील क्षेत्र के दर्जनों किसान मौजूद रहे।